नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के defence टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट Indian एयरफोर्स की तरफ से, और अभी हम Indian एयरफोर्स की मिड एयर रिफ्यूलर या Ariel Tanker के बारे में बात करने वाले हैं। अभी हमारे पास कुल मिलाकर छः Ariel Tanker मौजूद है जो कि I L seventy eight aircraft के ऊपर बेस्ड है, लेकिन हमारी एयरफोर्स के साइज के हिसाब से काफ़ी कम है और ऊपर से I L seventy eight aircraft की जो सर्विस अवेलेबिलिटी रेट होता है वो पचास परसेंट से कम होता है, जिस वजह से छः में से आमतौर पर हमेशा तीन ही ऐसे एयरक्राफ्ट होते हैं वो ऑपरेशनल कंडीशन में होते हैं, जो कि Indian एयरफोर्स की साइज और ऑपरेशनल एरिया के हिसाब से काफ़ी कम पड़ जाता है। इसी वजह से Indian एयरफोर्स की तरफ से पिछले कुछ सालों से एडिशनल Ariel टैंकर्स को खरीदने की या फिर लीज पर लेने की भी कोशिश किया जा रहा है और हाल ही में ही पिछले महीने हमारी defence मिनिस्ट्री की तरफ से छः एडिशनल Ariel Tanker को एक्वायर करने के लिए Indian एयरफोर्स को एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी को इशू किया गया था। लेकिन अभी Indian एयरफोर्स की तरफ से छः एडिशनल Ariel Tanker को भी एक्वायर करने का प्लान किया गया है, यानी कि कुल मिलाकर अट्ठारह Ariel Tanker को आगे चल के Indian एयरफोर्स अपनी सर्विस में शामिल करना चाहती है। फिलहाल जिन छह टैंकर के लिए एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी को इशू किया गया था, उस टेंडर में अभी एयरबस की तरफ से अपनी A three thirty M R T T aircraft को ऑफर किया गया है, बोइंग की तरफ से अपनी K C forty six Pegasus tanker को ऑफर किया गया और एम्ब्रेयर की तरफ से भी एक वाइल्ड कार्ड एंट्री किया गया जहां पर वो अपनी C three ninety Millennium aircraft की एक एम आर टी टी variant को Indian एयरफोर्स को ऑफर कर रहे हैं। इसके बाद अगर हमारी डोमेस्टिक ऑफर की बात करें तो इसमें एच एल की तरफ से इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के साथ मिलकर बोइंग की सेवन थ्री सेवन एयरक्राफ्ट को Ariel Tanker और एम आर टी टी aircraft के तौर पर मॉडिफाई करने का ऑफर दे रहे हैं। तो कुल मिलाकर अभी इस टेंडर में हमारे पास चार ऑप्शन मौजूद हैं, जिनमें से एच एल का ऑफर सबसे कॉस्ट इफेक्टिव ऑफर होने वाला है, क्योंकि इसमें हम सेकेंड हैंड कंडीशन में बोइंग सेवन थ्री सेवन एयरक्राफ्ट को कमर्शियल एयरलाइन से एक्वायर करने वाला और उनको मॉडिफाई करने वाले, जबकि बाकी सभी थोड़े महंगे पड़ सकते हैं। इस बीच Indian एयरफोर्स की तरफ से फ्रांस की एक A three thirty M R T T aircraft को भी लीज पर लेने की प्लानिंग किया जा रहा है, लेकिन जिससे हो सकता है हमें इस एयरक्राफ्ट को बेहतर तरीके से जानने का मौका मिलने वाला, और अगर इनकी परफॉर्मेंस हमको अच्छा लगता है तो Indian एयरफोर्स इस टेंडर में A three thirty M R T T aircraft को एक्वायर करने की कोशिश भी कर सकता है। लेकिन इसके बाद जो एडिशनल छः एम आर टी टी aircraft को एक्वायर करने का प्लान अभी Indian एयरफोर्स की तरफ से किया गया, वो सभी शायद यकीनन हमारे इंडिजिनस सिस्टम्स होने वाले हैं। अगला update submarine launched ballistic missile की तरफ से है और इस सेगमेंट में हमारे पास के सीरीज की मिसाइल मौजूद है।
अभी इस सेगमेंट में हमारे पास दो मिसाइल मौजूद हैं। एक हमारा के फिफ्टीन मिसाइल है जो कि इस सीरीज का सबसे पहला मिसाइल है जिसकी रेंज करीब 750 किलोमीटर है। इसके बाद के फोर मिसाइल को डेवलप किया गया था जो कि के सीरीज का दूसरा मिसाइल होने वाला था और ये इंटरमीडिएट रेंज का सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल है जो कि 3500 से 4000 किलोमीटर के आसपास स्ट्राइक कर सकता है और इसे हमारी अरिहंत क्लास के सबमरीन में इस्तेमाल किया जा सकता है। प्राइमरीली के फिफ्टीन सीरीज की जो मिसाइल है इनको I N S Arihant में डिप्लॉय किया गया, जबकि के फोर सीरीज की मिसाइल को I N S Arighaat में डिप्लॉय करने की बात की जा रही थी। इसके बाद DRDO की तरफ से के सीरीज के अंदर एक और सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल को भी डेवलप किया जा रहा है जिसका नाम K-5 missile है और ये अग्नि फाइव स्टैंडर्ड का मिसाइल है जो कि 5000 किलोमीटर के आसपास स्ट्राइक करने की काबिलियत रखता है और अगेन ये एक M I R V capable missile होने वाला है। अभी रिसेंटली अग्नि फाइव की M I R V capable variant को टेस्ट करने के बाद DRDO की तरफ से अभी K-5 missile को भी जल्दी से ही डेवलप करने की कोशिश किया जा रहा है। इस मिसाइल को प्राइमरीली एस फोर और एस फोर स्टार क्लास की न्यूक्लियर सबमरीन में डिप्लॉय किया जाने वाला है जो कि हमारी long range nuclear strike platform होने वाले हैं और एस फोर क्लास के सबमरीन आने वाले कुछ सालों के अंदर तैयार होने वाले हैं, जिस वजह से अभी DRDO की तरफ से K-5 missile को जल्दी ही तैयार करने की कोशिश किया जा रहा है ताकि जब एस फोर सीरीज की सबमरीन हमारे ऑपरेशनल होंगे तो उसी के साथ हम K-5 missile को इसमें डिप्लॉय कर पाएंगे। अभी तक के फोर मिसाइल की मदद से हम china के कुछ पार्ट को स्ट्राइक कर सकते थे, लेकिन K-5 missile की मदद से हम लगभग पूरे china के जितने भी मेजर सिटीज हैं उनको स्ट्राइक कर सकते हैं और इससे हमको एक स्टैंड अप डिस्टेंस में रहकर ही china पर स्ट्राइक करने की कैपेबिलिटी मिलने वाली है, जिससे हम china की कोस्ट से काफ़ी दूर रहकर भी उनके ऊपर स्ट्राइक कर सकते हैं और इससे टेक्निकली हमारे न्यूक्लियर डिलीवर सबमरीन china की कोई भी काउंटर अटैक से काफ़ी सेफ रहने वाले हैं। अगला अपडेट एयर defence सिस्टम की तरफ से है। अभी तक अगर पूरे दुनिया की सबसे बेहतरीन और सबसे long range air defence systems की बात करें तो वो एस फोर हंड्रेड सिस्टम या फिर एस फाइव हंड्रेड सिस्टम होने वाले हैं, क्योंकि इनको मैच करने वाले एयर defence सिस्टम अभी तक दुनिया में मौजूद नहीं थे और इन सिस्टम को ऑपरेट करने वाले देशों के लिस्ट में भारत भी शामिल है, जिस वजह से भारत के पास भी एयर defence सिस्टम के मामले में काफ़ी एडवांटेजेस है, जो कि लगभग 400 किलोमीटर की दूरी से दुश्मन के एयरक्राफ्ट को टारगेट कर सकते हैं। लेकिन अभी china की तरफ से कुछ ऐसा क्लेम किया जा रहा है जो कि दुनिया भर में मौजूद सभी एयर defence सिस्टम की छुट्टी करने वाला है, क्योंकि अभी china की तरफ से ये क्लेम किया जा रहा है कि वो अभी एक ऐसे एयर defence सिस्टम को डेवलप कर चुके हैं या कर रहे हैं जिसकी रेंज करीब 2000 किलोमीटर तक होने वाली है और ये बात अभी साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट की तरफ से कंफर्म किया गया। क्लेम के मुताबिक china का अब तक का सबसे लॉन्ग रेंज तक स्ट्राइक करने वाला इंटरसेप्टर मिसाइल होने वाला है, जिसे खास करके china की तरफ से बॉम्बर, Ariel Tanker या एवेक जैसे एयरक्राफ्ट यानी कि हाई वैल्यू एरियल टारगेट को डिस्ट्रॉय करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसकी खास बात यह कि ये एक हाइपरसोनिक मिसाइल होने वाली है।
अब प्रॉब्लम ये कि इतनी लंबी दूरी से किसी भी टारगेट को ट्रैक करना और डिस्ट्रॉय करना बहुत ही इम्प्रैक्टिकल होता है। खास करके एयरक्राफ्ट की तरह किसी टारगेट को ट्रैक करना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि कोई भी रडार इफेक्टिवली 2000 किलोमीटर की दूरी से किसी एयरक्राफ्ट के ऊपर प्रॉपर लॉक को मेंटेन नहीं कर सकता है। लेकिन चाइनीज रिसर्चर्स का कहना है कि उन्होंने इसका भी तोड़ निकाल लिया है, लेकिन फिलहाल ये जो अल्ट्रा लॉन्ग रेंज की चाइनीज एयर डिफेंस सिस्टम है, ये सिर्फ बड़े साइज की एयरक्राफ्ट यानी कि बॉम्बर, Ariel Tanker, एवेक जैसे ही टारगेट टारगेट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन ये फाइटर जेट के खिलाफ इतनी लंबी दूरी से इफेक्टिव नहीं होने वाला है, जो कि भारत के लिए थोड़ी सी राहत की बात है, क्योंकि भारत टेक्निकली कोई भी बड़े साइज की बॉम्बर को इस्तेमाल नहीं करता है, लेकिन फिर भी हमारे जो Ariel Tanker या फिर अवेक्स है, ये उनके लिए बहुत बड़ा खतरा बनने वाला है। अगला अपडेट हैवीवेट टॉर्पीडोज की तरफ से। कुछ साल पहले तक हम हमारी navy की हैवीवेट torpedo की रिक्वायरमेंट के लिए पूरी तरीके से फॉरेन कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट थे, लेकिन जब DRDO की तरफ से Varunastra torpedo को डेवलप किया गया तो ये हमारा पहला इंडिजिनस ऑप्शन बन गया था। फिलहाल इसे सिर्फ हम शिप बेस्ड torpedo लॉन्चर से ही फायर कर सकते हैं, लेकिन अभी इसकी एक सबमरीन लॉन्च वेरिएंट को भी डेवलप करने की कोशिश किया जा रहा है और इसकी कुछ टेस्ट को भी कंडक्ट किया जा चुका है। इस बीच जब इसकी सबमरीन लॉन्च वेरिएंट को डेवलप किया जा रहा है तो 2019 में इसकी शिप बेस्ड वेरिएंट को ऑफिशियली navy की तरफ से ऑर्डर करना Start कर दिया गया था, जिनको मेनली navy अपनी वॉरशिप्स में इस्तेमाल करने वाली है। तो 2019 में Indian navy की तरफ से Varunastra torpedo के लिए करीब 170 मिलियन डॉलर की डील को भारत डायनामिक लिमिटेड के साथ साइन किया गया था, जो कि टेक्निकली Varunastra torpedo को मैन्युफैक्चर करती है। तो आज ये बात सामने आई कि अभी भारत डायनामिक लिमिटेड की तरफ से 2019 में navy की तरफ से दिए गए कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक उनको सभी Varunastra torpedo को डिलीवर कर दिया गया। और अभी BDL की ऑफिशियल ट्विटर हैंडल में पोस्ट किए गए कुछ इमेजेस से पता चला है कि आज भारत डायनामिक लिमिटेड की तरफ से इस डील की फाइनल बैच को navy को हैंडओवर कर दिया गया। ये भारत के लिए बहुत ही गर्व की बात है, क्योंकि पूरे दुनिया भर में गिने चुने देश मौजूद है जिनके पास टॉर्पीडो को, खास करके हैवीवेट क्लास की टॉर्पीडो को मैन्युफैक्चर करने की टेक्नोलॉजी मौजूद है और इसमें भारत भी शामिल है। और सबसे बड़ी बात यह कि हमारी जो Varunastra torpedo, इसमें लगभग 95% इंडिजिनस सिस्टम का इस्तेमाल किया जा रहा है। अभी भी Indian navy को अपने सबमरीन के लिए हैवीवेट torpedo की ज़रूरत है, जिनको खरीदने के लिए पिछले 10 सालों से कोशिश किया जा रहा है और उम्मीद किया जा रहा है कि अगर DRDO की तरफ से Varunastra torpedo की सबमरीन लॉन्च्ड वेरिएंट को जल्दी डेवलप कर लिया जाता है तो फ्यूचर में हमारे वॉरशिप्स की तरह हमारे सबमरीन में भी इसी का इस्तेमाल करना Start किया जा सकता है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।